हेलो दोस्तों, इस वीडियो में अभी मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप Yes Bank में अपना डिजिटली तरीके से saving account कैसे ओपन कर सकते हैं। इसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में कंप्लीट गाइड करूंगा। साथ के साथ गाइज मैं आपको बताऊंगा कि इस अकाउंट को यदि आप ओपन करते हैं तो यहाँ पे आपको अकाउंट को ओपनिंग करने के लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ने वाली है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या लगेगा, और साथ के साथ गाइज मैं आपको बताऊंगा कि इस अकाउंट में आपको क्या-क्या बेनिफिट्स और फीचर्स देखने को मिल जाते हैं, और इसके अलावा बताऊंगा कि आपको इस अकाउंट को क्यों ओपन करना चाहिए। तो ये सभी जानकारी इस वीडियो में दी जाएगी। तो आप सभी से सिर्फ एक रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक अवश्य देखें। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करते हैं। Yes Bank में अपना डिजिटल saving account open करने के लिए आप अपने मोबाइल में कोई भी एक ब्राउज़र को ओपन कर लेंगे और सर्च बॉक्स में टाइप करेंगे Yes Bank. जैसे आप Yes Bank सर्च करेंगे, इसके बाद Yes Bank की ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पे आती है। तो सबसे पहले आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन कर लेना है और हमने आपको इस अकाउंट को ओपनिंग करने का लिंक हमने आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। इसके साथ ही आपको best zero balance saving account opening करने के लिंक भी आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। आप उन अकाउंट की ओर भी जा सकते हैं। अपना saving account open करने के लिए थोड़ा सा इस तरीके से आपको पेज को स्क्रॉल डाउन कर लेना है और यहाँ पे आपको saving account करके एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इसके साथ ही यहाँ पे आपको current account, digital salary account और भी कई तरह के अकाउंट्स देखने को मिलने वाले हैं। तो यहाँ पे अभी आपको saving account पर जस्ट क्लिक कर लेना है। जैसे आप saving account पर क्लिक करेंगे, अब यहाँ पे आपको कई तरह के अकाउंट्स है जो कि आप अपनी ज़रूरत के अनुसार ओपन कर सकते हैं। तो अभी हम बात करने वाले हैं Yes Bank के डिजिटल saving account के बारे में, जिसे आप टोटली ऑनलाइन प्रोसेस के माध्यम से ओपन कर सकते हैं। जैसे आप नो मोर पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको इस अकाउंट्स के बारे में बताया गया है, जैसे कि इस अकाउंट को आप बिना ब्रांच जाए ओपन कर सकते हैं। साथ के साथ गाइस यहाँ पे आपको ट्वेंटी फोर सेवन आपको ऑनलाइन फंड ट्रांसफ़र करने की सुविधा भी देखने को मिल जाती है। फ्री में आया आप I am P S facility का लाभ भी उठा सकते हैं। इसके अलावा अकाउंट को ओपनिंग करने के लिए यहाँ पे आपको दो अकाउंट्स देखने को मिलते हैं। एक होता है लिमिटेड kyc अकाउंट जो कि एक साल के लिए वैलिड रहता है। इस अकाउंट में आपको किसी भी तरह का बैलेंस मैंडेट नहीं करना होता। लेकिन दूसरा जो अकाउंट होता है वो होता है यहाँ पे फुल kyc अकाउंट। इस अकाउंट को आप ओपन कर सकते हैं Online Video KYC के माध्यम से। इस अकाउंट को ओपनिंग करने के लिए यहाँ पे आपको just open your digital saving account पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे फिर से कुछ प्रोसेसिंग होगी। अब यहाँ पे बताया गया है कि यदि आप नया saving account open करना चाहते हैं तो फर्स्ट वाला ऑप्शन चुन सकते हैं, और यदि ऑलरेडी आपने अकाउंट ओपन किया है और उसका स्टेटस जानना चाहते हैं तो ये बीच वाला ऑप्शन चुन सकते हैं। और यदि आप अपने अकाउंट की फुल kyc करना चाहते हैं, video kyc, तो इसके लिए आप थर्ड वाला ऑप्शन चुन सकते हैं। यहाँ पे नीचे आपको कुछ टर्म एंड कंडीशन के बारे में बताया है, जैसे कि आप एक भारतीय नागरिक होने चाहिए। इसके अलावा आपके पास आधार कार्ड, पैन कार्ड मौजूद होने चाहिए।
आप यूपीआई फैसिलिटी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं आप इस अकाउंट में पैसे ऐड करने के लिए। तो अकाउंट ओपनिंग करने के लिए यहाँ पे आपको जो ये ऑप्शन देखने को मिल रहा है open saving account, तो जस्ट आपको इस अकाउंट इस ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। जैसे जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे इसके बाद कुछ प्रोसेसिंग होगी। अब आपको सबसे पहले आपको अपना यहाँ पे मोबाइल नंबर एंटर कर लेना है। जैसे आप मोबाइल नंबर एंटर करेंगे इसके बाद आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाएगा, उस ओटीपी को आपको एंटर कर लेना है। ओटीपी एंटर करने के बाद आप अपना ईमेल आईडी यहाँ पे वेरिफिकेशन करनी होगी, अपनी पर्सनल ईमेल आईडी यहाँ पे सबमिट करेंगे, देन वेरीफाई पर क्लिक करेंगे। आपके रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पर एक ओटीपी भेजा जाएगा, उस ओटीपी को आपको यहाँ पे एंटर कर लेना है। यहाँ पे आपको अपने ईमेल आईडी ओपन कर लेना है और यहाँ पे दी गई लिंक पर क्लिक करके आपको ओटीपी को सक्सेसफुली वेरीफाई कर लेना है। जैसे आपका ओटीपी वेरीफाई हो जाता है इसके बाद your email has verified successfully करके ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसके बाद ओके पर क्लिक करेंगे। अब आपको अपना पैन कार्ड नंबर एंटर कर लेना है। जैसे आप अपना पैन कार्ड नंबर एंटर करेंगे इसके बाद गाइज आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाएगा, उस ओटीपी को आपको यहाँ पे एंटर कर लेना है। देन आप नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे अपना आधार कार्ड नंबर एंटर कर लेंगे और जो ये टर्म एंड कंडीशन बॉक्स है इस पर क्लिक करके नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आपको open full KYC account open करने का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको जस्ट क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे इसके बाद यहाँ पे कुछ टर्म एंड कंडीशन है, सभी टर्म एंड कंडीशन पर क्लिक करके प्रोसीड बटन पर आपको क्लिक कर लेना होगा। जैसे आप प्रोसीड बटन पर क्लिक करेंगे आपके आधार कार्ड से आपकी डेटा कैप्चर कर ली जाती है, जैसे कि आपका नाम। इसके साथ ही आप अपना डेबिट कार्ड पर जो नाम चाहते हैं वो डालेंगे, जेंडर डालेंगे, आप यहाँ पे डालेंगे डेट ऑफ बर्थ डालेंगे, फादर्स नेम मदर्स नेम डालेंगे, सिटी ऑफ बर्थ डालेंगे और इसके साथ ही आप अपना एड्रेस यहाँ पे आप कंफर्म कर लेंगे। तो ये कुछ बेसिक्स जानकारी है जिनको आपको यहाँ पे सबमिट कर लेनी है। जैसे आप सभी इन्फॉर्मेशन डाल लेती है इसके बाद आपको ऐड नॉमिनी डिटेल यहाँ पे डाल लेनी है, जहाँ पे आप नॉमिनी का नाम डालेंगे, नॉमिनी के साथ क्या रिलेशन है, डेट ऑफ बर्थ डालेंगे और यदि नॉमिनी आपके साथ रहता है तो परमानेंट एड्रेस पर क्लिक करके देन प्रोसीड बटन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद आपको marital status, registration type, education qualification, occupation types और सोर्स ऑफ फंड इत्यादि अन्य इन्फॉर्मेशन डाल के नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर लेना है। तो अभी हमने ये सभी इन्फॉर्मेशन डाल ली है। इसके बाद कंफर्मेशन के लिए ये सभी डिटेल के लिए बोला जाएगा, तो सभी डिटेल को आपको एक बार चेक कर लेना है। जैसे आप सभी डिटेल को चेक करेंगे इसके बाद टर्म एंड कंडीशन बॉक्स पर क्लिक करेंगे इस कंसर्न पेज पे और देन आपको नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर देना है। फाइनली आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को आपको एंटर कर लेना है। जैसे ही आप ओटीपी को एंटर करेंगे अब आपका अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड यहाँ पे देखने को मिल जाता है। इसका आप एक स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं। साथ के साथ गाइस अब आपको इस अकाउंट की फुल kyc करना है तो ज्वाइन फॉर video kyc पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे इसके बाद Yes Bank का एक एग्जीक्यूटिव आपसे जुड़ जाएगा और आपके अकाउंट की फुल kyc कर देगा। जैसे आपके अकाउंट की फुल kyc हो जाती है। इसके बाद आपको थैंक यू करके एक मैसेज भी देखने को मिल जाता है और इसके साथ ही आपको सात से आठ दिनों के बाद आपको डेबिट कार्ड और cheque by cheque book by post आपके घर पर डिलीवर करवा दी जाती है। इस तरीके से आप आसान तरीके से Yes Bank में अपना डिजिटल saving Account open कर सकते हैं। यदि वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें।